समुद्रपुर पुलिस थाना क्षेत्र में सोने का लालच देकर ठगी करने वाले दो कुख्यात अपराधियों में से एक को गिरफ्तार कर लिया है, जबकि दूसरा फरार है। जानकारी के मुताबिक नईमुद्दीन मोहिउद्दीन काजी जिला चंद्रपुर के रहने वाले हैं। कुछ दिन पहले दो लोग उनके पास आए और उन्हें बताया कि उनके पास खुदाई में निकला सोना है और खरीदने का सौदा हुआ था। नईमुद्दीन मोहिउद्दीन काजी चंद्रपुर के आरोपियों ने उनमें पास एक सोने को सैंपल के तौर पर दिया था। सोना खरीदी का सौदा हुआ, लगभग एक किलो वजन का सोने का हार है होने की बात कही। नईमुद्दीन मोहिउद्दीन काजी ने सोने का हार 10 लाख रुपए में खरीदने के लिए सहमति व्यक्त की। समुद्रपुर के जाम क्षेत्र में 10 लाख रुपए दे के हार खरीदी किया गया। आरोपियों द्वारा नकली सोने का हार दे के धोखा किया गया। इस घटना की पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज की गई और पुलिस ने दो अज्ञात आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज किया और तकनीकी तरीकों का उपयोग करके अपराध की जांच की और प्रभुलाल सिंह चौहान उम्र बयालीस वर्ष नामक आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है और रूप सिंह लक्ष्मण सिंह चौहान फरार है। दोनों आरोपी उमरेड निवासी है। गिरफ्तार आरोपियों के पास से वारदात के 10 लाख रुपए नकद बरामद किए गए हैं। यह कार्रवाई जिला पुलिस अधीक्षक नूरुल हसन, अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक डॉक्टर सागर कावड़े, उप विभागीय पुलिस अधिकारी रोशन पंडित के मार्गदर्शन और थानेदार संतोष शेगावकर के निर्देशन में पुलिस उप निरीक्षक अनिल देरकर, पुलिस कर्मचारी पंकज मसराम, अरविंद येनुरकर, रवि पुरोहित, सचिन भारशंकर, वैभव चरडे ने कार्रवाई को अंजाम दिया। INBCN news के लिए हिंगनघाट से रवि येनोरकर की रिपोर्ट।